मन संतोष सुनत कपि बानी। हनुमान जी की वाणी सुन करके, बातें सुन करके मन को संतोष हुआ। सीता जी के मन को संतोष हुआ। भगति, भक्ति, प्रताप, शौर्यता, तेज और बल से युक्त सनी हुई। सानी का मतलब होता है सनी हुई, सनी हुई या युक्त आप बोल सकते हैं, सनी हुई या युक्त। हनुमान जी की भक्ति, प्रताप, तेज और बल से संयुक्त होकर के जो सनी हुई बानी थी, उसको सुन करके सीता जी के मन में बहुत संतोष हुआ। आशीष दीन ही, उन्होंने आशीर्वाद दिया, आशीष दिया। राम प्रिय जाना, और हनुमान जी को राम जी का परम प्रिय जान करके आशीर्वाद दिया। हो हूं तात, हे तात तुम हो जाओ। कैसे? बल, शील, निधाना। तुम्हारे अंदर बल भी हो और शील भी हो। नहीं तो होता क्या है, बल तो आ जाता है पर शीलता चली जाती है, अत्याचार करने लग जाते हैं। तो बल भी हो और शील भी हो, उसके तुम निधान बन जाओ, उसके तुम धाम बन जाओ। अजर, जर का मतलब होता है बुढ़ापा और अजर का मतलब होता है बुढ़ापे रहित, अमर, चिरकालीन, सनातन, हमेशा जीने वाला, गुण निधि, सुत हो हे पुत्र, तुम, तुम्हारे ऊपर उम्र का कोई असर ना पड़े, तुम अमर हो जाओ, गुणों की खान हो जाओ। करहूं बहुत रघुनायक छोहूं, और ईश्वर करे, भगवान करे कि रघुनायक जो हैं, प्रभु जो हैं, वो तुम पर बहुत कृपा करें। करहूं बहुत रघुनायक छोहूं, छोहूं का मतलब होता है कृपा। रघुनायक तुम्हारे पर बहुत कृपा करें, करहूं करें, करहूं कृपा प्रभु अस सुनी काना। जब हनुमान जी ने ये सुना कि प्रभु राम मुझ पर प्रभु कृपा करेंगे, करहूं कृपा प्रभु अस सुनी काना, ऐसा अपने कानों से सुन करके, करहूं कृपा प्रभु, ये सीता जी ने बोला कि तुम पर प्रभु बहुत कृपा करें, ऐसा अपने कानों से सुनकर निर्भर प्रेम, पूर्णता, पूर्ण प्रेम, संपूर्ण प्रेम में मगन हनुमाना। हनुमान जी रामचंद्र जी के पूरी तरह से प्रेम में डूब करके मग्न हो गए, खुश हो गए, आनंदित हो गए।
बार बार नायसी पद शीशा, अपने सिर को सीता जी के चरणों में बार बार नवाकर, बार बार नवाकर, सीता जी के चरणों में नवाकर बोला बचन, जोरी कर कीसा, हाथ जोड़ करके, जोड़ी कर कीसा, हाथ जोड़ करके, हाथ जोड़ करके हनुमान जी ने बोला, विनय पूर्वक बोला उन्होंने। अब कृतकृत्य, कृतकृत्य मतलब कृतार्थ, आपने मुझ पे बड़ी कृपा करी, कृतज्ञता व्यक्त करी। भयऊं मैं माता, अब मैं कृतकृत्य हो गया, अब मैं कृतार्थ हो गया। आशीष तव अमोघ विख्याता, आपका जो आशीष होता है, सद्भावनाएं होती हैं, आशीर्वाद होता है, वो अमोघ होता है, ये पूरे संसार में विख्यात है। अमोघ, बिना चूके, मतलब अगर आपने किसी को आशीर्वाद दिया तो वो पूरा ही होना है, ये पूरे संसार में विख्यात है। सुनहु मातु, माता सुनो, मोहि अतिशय भूखा, मैं बहुत अधिक, अतिशय, बहुत ज़्यादा मुझको भूख लगी है, क्योंकि मैं समुद्र को लांघ करके आया, फिर विभीषण से मिला, फिर पूरी लंका में ढूंढा आपको मैंने, इतना टाइम हो गया, अब मुझको जब आप मिल गई, अब मुझको बड़ी भूख लग रही है। और भूख लगने का एक कारण ये भी होता है, सामने अब जब अच्छा अच्छा स्वादिष्ट खाना मिलता है, सुगंध आती है उसकी, तो भूख और बढ़ जाती है। वैसे ही हनुमान जी बोल रहे हैं कि लागी देखी, लगे हुए देख करके, सुंदर फल रूखा, सुंदर वृक्षों पर सुंदर फल लगे हुए देख करके मुझ, मुझको मेरी भूख और बढ़ गई है, मुझको और भूख लग गई है। सुनु सुत, हे बेटे सुनो, करही विपिन रखवारी, कौन? परम सुभट रजनीचर भारी, बहुत अधिक बलवान योद्धा, रजनीचर राक्षसों के योद्धा जो बड़े भारी हैं, बलशाली हैं, वो विपिन इस वन की रखवाली करते हैं। तुम जाकर के अगर फल तोड़ोगे, वृक्ष को वैसे निकाल निकाल के खाओगे, तो बड़े चौकीदार यहाँ के बड़े सख्त हैं, बलशाली हैं, राक्षस समूह हैं, बड़े योद्धा हैं, वो इस वन की रखवाली करते हैं।
हनुमान जी बोले, तिन कर भय माता मोहि नाही। हे माता, मुझको उनका भय नहीं है, उनसे मैं नहीं डरता। जो तुम सुख मानहु मन माही, जो तुमको सुख लगे मन में, जो तुम सही मानो, सुख मानो तो ही मैं जाऊंगा, और नहीं अगर तुमको सही नहीं लग रहा तो मैं नहीं जाऊंगा। देखी बुद्धि बल निपुणता कपि, हनुमान जी की बुद्धि बल और निपुणता देख करके, देख करके कहे हूँ जानकी जाहू। जानकी जी ने कहा, क्या कहा? रघुपति चरण हृदय धरी, राम जी के चरणों को हृदय में धर के, हृदय में रख के, हे तात तुम जाके मधुर फल खाओ, सुंदर सुंदर फल खाओ जाकर के, ऐसा सीता जी ने बोला। चले नाई सिरु पैठे बागा, सीता जी को सिर नवा करके वे बाग में घुस गए, चले गए। फल खाई सी, फल खाने लगे, तरु वृक्षों को तोड़े लागा, तोड़ने लगे। रहे तहां, वहां पर रहते थे, बहु भट रखवारे, महाबली रखवाले वहां पर थे, वहां रहते थे। कछु मारे सी, उनमें से कुछ को उन्होंने मारा और कुछ जो थे बच करके पुकारते हुए जाने लगे, हे भगवान बचाओ, हे रावण बचाओ, एक बड़ा भारी बंदर आ गया है, वो हमको मार रहा है, उसने पूरी अशोक वाटिका को उजाड़ डाला है, जाई पुकारे, ऐसा पुकारते हुए वो चले गए गए। जाकर के क्या बोला उन्होंने? नाथ, रावण से बोल रहे हैं, कौन? रखवाले। नाथ एक आवा कपि भारी, एक बहुत बड़ा बंदर, भारी बंदर आ गया है। तेही उसने अशोक वाटिका उजाड़ी, उसने अशोक वाटिका को उजाड़ डाला है। खाए सी फल, फल खा लिए, वहां तक तो ठीक था, और अरु बिटप वृक्ष उखाड़ दिए, विटप उपारे वृक्षों को तोड़ दिया, वृक्षों को उखाड़ दिया। उपारे का मतलब होता है उखाड़ देना। रक्षक, रक्षकों को मर्दी मर्दी मसल मसल कर, मसल मसल कर माही डारे, माही मतलब जमीन, पृथ्वी पर डाल दिया, मसल मसल करके उनको और फेंक दिया, जमीन पर डाल दिया।
सुनी रावण भटए भट नाना, ऐसा सुन करके रावण ने भेजा, पठा, पठे भट योद्धा नाना, अनेक प्रकार के योद्धाओं को रावण ने भेजा। उनको देख करके गर्ज्यो हनुमाना, हनुमान जी ने भयंकर गर्जना की। सब रजनीचर, सारे राक्षस, सारे राक्षस हनुमान जी ने, कपि ने संहारे, मार डाला, संहार कर दिया। संहारे का मतलब होता है संहार करना, संहार करना। और कुछ कुछ गए पुकारत, पुकारते हुए गए जिनको आधा मारा था, मारने के पहले अधमरे, जिसको बोलते हैं ना आधा मार दिया, उस तरह की स्थिति में बहुत सारे रखवाले पुकारते हुए गए। फिर पठयऊ तही अच्छ कुमारा, अच्छ कुमारा रावण का पुत्र था, अ-, अक्षय कुमार इसको बोलते हैं, मेघनाथ का छोटा भाई, मेघनाथ का छोटा भाई Akshay Kumar it is called. नाम था इसका अक्षय, जिसका कभी क्षय नहीं होता, लेकिन इसको हनुमान जी ने मार डाला था, अभी मारेंगे। पुनि पठयऊ, तब उन्होंने फिर तेही अच्छ कुमार अपने पुत्र अक्षय कुमार को भेजा। अक्षय कुमार ने चला संग लें, अपने साथ लेकर के चला। सुभट अपारा, बहुत सारे अनेक योद्धाओं को लेकर के वो चल पड़ा। आवत देखी, हनुमान जी ने उसको आवत देखा, उसको आते हुए देखा। बिटप वृक्ष, बिटप गही तर्जा, उन्होंने पेड़ों को उखाड़ लिया। ताही निपाती, निपाती का मतलब होता है फेंक करके मारना। निपाती का मतलब होता है फेंक कर मारना, सिंपल मारना नहीं। हनुमान जी ने क्या किया था, वाल्मीकि रामायण में ऐसा उल्लेख आया है कि बहुत भयंकर युद्ध हुआ, फिर हनुमान जी ने उसके पैर पकड़ लिए और अक्षय कुमार को बहुत बार ऐसे ऐसे घुमाया और ऐसे फेंक दिया, उसके कारण से उसकी मौत हुई थी। तो निपाती वर्ड जो है, मारी नहीं है यहाँ पे, ताही मारी महाधुनी गर्दन नहीं, ताही निपाती। निपाती का मतलब है फेंक कर मारना, फेंक करके मारने पर वो महाधुनी गर्जा, हनुमान जी ने महाजोर से गर्जना करी। इतना बड़ा योद्धा था, रावण का पुत्र था, तो इस तरह से उन्होंने, रावण ने जब अक्षय कुमार को भेजा तो हनुमान जी ने उसको मार डाला। आवत देखी बिटप गही तर्जा, तर्जा का मतलब होता है ललकारना। तो हनुमान जी ने पेड़ उखाड़ा और उसको ललकारा अक्षय कुमार को। अठारहवां दोहा आ गया, कुछ को मारा कुछ को मसला, मरदेसी मतलब मस, मसला, कछु मिले ऐसी धरी धूर, कुछ को धूल में मिला दिया। कछु पुनि जाई पुकारे, और जो बच गए थे, अधमरे थे, वो फिर से पुकारते गए। किससे? रावण से बोलते हैं, प्रभु मरकट, मरकट मतलब बंदर, बल भूरी, बहुत भारी बल का, भयानक बल वाला बंदर है, ये आम बंदर नहीं है। बहुत, हे रावण, हे प्रभु, ये जो बंदर है इसका बल बहुत भारी है। सुनी सुत बध, रावण के बारे में बोल रहे हैं कि जब उसने अपने बेटे का वध सुना, सुना, लंकेश रिसाना, रिसाना मतलब गुस्सा हो जाना, क्रोधित हो जाना। अक्षय कुमार का वध सुनकर के रावण को बहुत गुस्सा आया। तब उसने पठ ऐसी भेजा मेघनाद बलवाना, अपना जो पुत्र था, बड़ा पुत्र मेघनाद, इसको इंद्रजीत भी बोलते हैं, जिसने इंद्र, अपने बल से इंद्र को जीत लिया था, तब रावण ने मेघनाद को भेजा। मारसी जनी सुत बांधे सुताही, उसको मारना नहीं, उसको पुत्र बांध करके लाना, उसको तुम बांध करके ले आना। देखिए कपि कहां कर आई, देखें तो कि ये जो बंदर है ये कहां से आया है। मार दोगे तो पता भी नहीं चलेगा, आतंकवादी घुस जाते हैं, उनको मार देंगे, ठीक है, समाप्त हो गए, मारना भी चाहिए। लेकिन अगर बांध के अगर हम उनको ले आते हैं तो फिर हमको सारी जानकारी मिलती है कि वो कौन है, किसने भेजा, कहाँ से ट्रेनिंग ली, कहाँ से आए, कहाँ से वो, अ, घुसपैठ करते हैं। तो बांधने में हमको सारी जानकारी मिलेगी। देखिए कपि कहाँ कर आई, देखें तो वो जो बंदर है वो कहाँ से आया है। चला इंद्रजित अतुलित जोधा, जो इंद्रजीत है वो बहुत बड़ा योद्धा है, अतुलित, जिसके बल की तुलना नहीं की जा सकती, जिसके बल को तौला नहीं जा सकता। चला इंद्रजीत जो कि अतुलित योद्धा है। बंधु निधन, उसका जो छोटा भाई था उसका निधन हो गया था। अक्षय कुमार का जो छोटा भाई था, तो अपने बंधु के निधन सुन करके उसके मन में क्रोध उपज गया था। अच्छा, मेरे भाई को मार डाला, देखता हूं मैं कौन बंदर है ये। चल पड़ा। कपि देखा, हनुमान जी ने देखा, दारुण भट आवा, बड़ा भारी, बड़ा भारी, बहुत बलशाली। दारुण का मतलब होता है बड़ा भारी। जाको प्रभु दारुण दुख देही, जिसको प्रभु बहुत ज्यादा दुख देते हैं, दारुण दुख देही, ताकि मति पहले हर लेही, उसकी मति जो है वो पहले ही खत्म कर देते हैं, समाप्त कर देते हैं। तो दारुण का मतलब बड़ा भारी। भट्ट योद्धा, आवा आया है। हनुमान जी ने देखा, कपि देखा, दारुण भट्ट आवा, बड़ा भारी योद्धा आया है। वो कट कटा के, बंदर लोग जो होते हैं कट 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 कटाते हैं, गर्जा और धावा, उन्होंने दौड़ लगाई हनुमान जी ने उसको देख करके। अति विशाल तरु एक उपारा, हनुमान जी ने बहुत बड़ा अति विशाल पेड़ तरु एक उखाड़ लिया। बी रथ, रथहीन, मेघनाथ जो था वो रथ पे आया था, तो उसने, हनुमान जी ने उसको पेड़ मारा जिससे वो बिना रथ का हो गया। बिरथ कीन लंकेश कुमारा, लंकेश कुमार को हनुमान जी ने बिना रथ के कर दिया। रहे महाभट ताके संगा, उसके साथ बहुत बड़े बड़े महायोद्धा थे, उसके संग में थे। गही गही पकड़ पकड़ कर कपि हनुमान जी ने मर्दई निज अंगा, मसल दिया अपने हाथों से उनको, पकड़ पकड़ करके, पकड़ पकड़ के, गही गही मतलब होता है पकड़ पकड़ के, पकड़ पकड़ के हनुमान जी ने, हनुमान जी ने मसल दिया। मर्दई का मतलब होता है मसल्ला, निज अपने अंगों से, अपने शरीर से मसल दिया उन्होंने। तिन्ह ही उनको निपाती, फेंक फेंक के मारा, ताही सन बाजा, तिन्ह ही निपाती। रक्षक जो थे महाभट, उनको उन्होंने मसल मसल के मार के, फेंक फेंक के मार के, ताही सन बाजा, अब वो मेघनाथ के साथ लड़ने लगे। भिरे जुगल, जुगल मतलब दोनों, दोनों भिड़ पड़े। दोनों कौन कौन? हनुमान जी और मेघनाथ। कैसे लग रहे हैं लड़ते हुए? मानहु गज राजा, जैसे हाथी, दो हाथी भिड़ गए हों, जबरदस्त मदमस्त, वैसे प्रतीत हो रहा है, वैसा लग रहा है। मुट्ठी का मारी चढ़ा तरु जाई, हनुमान जी ने उसको एक मुट्ठी मारी, मुक्का मारा जोर से, मुक्का मार के हनुमान जी चढ़ा तरु जाई, पेड़ पर चढ़ गए।
ताही एक क्षण मूर्छा आई, मेघनाथ को उसको एक क्षण के लिए मूर्छा आ गई, मूर्छित हो गया। कौन? मेघनाथ। उठी बहोरी कीन्हसी बहु माया, मेघनाथ ने उठ करके बहुत प्रकार से, बहुत प्रकार से माया कीन्हसी, खूब प्रकार की माया की, माया रचाई उसने, पर उस माया से वह जीत न जाई, जीत नहीं पाया। प्रभंजन जाया, प्रभंजन का मतलब होता है प्रचंड वायु। हनुमान जी किसके पुत्र थे, किसके जाए हुए थे, किसके पैदा किए थे? वायु के। पवन कुमार हनुमान जी वायु पुत्र थे, तो वो वायु पुत्र को प्रभंजन जाया मतलब वायु पुत्र, पवन पुत्र, उसको मेघनाथ जीत नहीं पाया, जीत नहीं पा रहा। ब्रह्म अस्त्र, ब्रह्म अस्त्र सबसे बड़ा अस्त्र वेदों में जो हमको मिलता है, वो मेघनाथ ने संधान किया उस ब्रह्मास्त्र का। जब बहुत प्रकार से उसने ये देखा कि हनुमान जी वश में नहीं आ रहे, अब क्या करूं मैं, तो उसने फिर ब्रह्म अस्त्र का संधान किया। कपि मन कीन विचार, जिसको देख करके हनुमान जी ने मन में विचार किया। क्या विचार किया मन में? जो न ब्रह्म सर मानहूं, यदि मैं ब्रह्म अस्त्र को नहीं मानता, मेरे हालांकि मेरे अंदर इतनी ताकत है कि मैं नहीं मानूं, उसको निष्फल कर दूं, वो मुझ पे कुछ ना कर पाए, मेरे को नहीं मार पाए, मुझको नहीं पकड़ पाए, इतनी ताकत तो है मेरे में, लेकिन अगर मैं ब्रह्मास्त्र को नहीं मानता हूं तो महिमा मिटही अपार। ब्रह्मा जी के प्रति ब्रह्मा जी की जो महिमा है वो मिट जाएगी। बहुत बड़ी जो उस नाम की महिमा है ब्रह्मास्त्र, वो मिट जाएगी। मेरे मन में जो श्रद्धा भक्ति है ईश्वर के प्रति वो मिट जाएगी। जैसे कोई बहुत बड़े, जैसे कोई गुरु है, गुरु ने कोई आज्ञा दी, शिष्य चाहे तो ना करे, नहीं कर सकता मैं, गुरु से बलवान है शिष्य, जवान है, ताकत बहुत ज्यादा है, नहीं मानता मैं। लेकिन वो क्यों मानेगा? क्योंकि अगर वो उनकी आज्ञा को नहीं मानेगा तो गुरु के प्रति जो श्रद्धा है, गुरु का जो गुरुत्व है, जो वजन है, जो भार है, वो कम हो जाएगा। इसीलिए शिष्य को कई बार, बेटे को कई बार माता पिता की बातें इसलिए माननी पड़ती है क्योंकि वो माँ ने कही है, वो पिता ने कही है। शिष्य इसलिए मानता है क्योंकि वो गुरु ने कहा है। इसीलिए तो हनुमान जी ने भी ऐसा ही विचार किया कि अगर मैं ब्रह्मास्त्र को नहीं मानूंगा तो मेरी जो महिमा है, उसकी जो नाम है, उसकी जो महिमा है, वो अपार महिमा मिट जाएगी। ब्रह्म बान कपि कहूं ते ही मारा। मेघनाथ ने कपि को ब्रह्म बाण मारा। पर तिहु बार कटकु संघारा। और गिरते गिरते, पर तिहु का मतलब होता है, अपन बोलते हैं ना गिरना पड़ना, एक शब्द यूज होता है, गिरना अलग है और पड़ना अलग है। गिरना पड़ना बोलते हैं ना, गिरते पड़ते। अगर कोई भी चीज ऊपर से नीचे आती है तो उसको कहते हैं गिरना, और नीचे आकर के वो फैल जाती है, नीचे आकर के वो जमीन पर पड़ जाती है, बीमार पड़ गए मतलब हम बिस्तर के ऊपर लेट गए हैं, लेट जाना उसको कहते हैं पड़ना। गिरना अलग है, पड़ना अलग है। कई बार गिर जाते हैं पर पड़ते नहीं हैं, और कई बार पड़ जाते हैं बिना गिरे। दोनों अलग अलग है, दोनों का कॉम्बो है एक्चुअली में। तो हनुमान जी जब पड़े, मतलब इस तरह से गिरे, तो उन्होंने गिरते पड़ते समय, पड़ते समय, पड़ती हुई बार, पड़ते समय, पड़ती बार, कटकु मतलब सेना, सेना का भी संहार कर दिया। बहुत सारे सेना का उन्होंने पड़ते पड़ते गिरते गिरते भी संहार कर दिया, मार डाला। जैसे फौजी को गोली लग जाती है, लेकिन गोली लगने के बाद भी वो कई सैनिकों को, दुश्मन के सैनिकों को मार डालता है। वही सीन यहां पे भी है, वही भाव यहां पे भी है। तेही देखा, मेघनाथ ने देखा, उसने देखा, क्या देखा? कपि मूर्छित भयो, हनुमान जी मूर्छित हो गए हैं। नागपास, नागपाश एक बांधने का एक रस्सी के जैसा होता है, पाश है जिससे बांधा जाता है किसी चीज को, और सबसे मजबूत, सबसे प्रभावशाली नाग का ऐसा बोलते हैं पाश होता है। उससे वो बांध के ले गया, हनुमान जी को ले गया। जासु नाम जपी सुनहु भवानी। ये पूरी कहानी शंकर जी उमा जी को, पार्वती जी को, भवानी को सुना रहे हैं। तो शंकर जी कहते हैं, हे भवानी, हे पार्वती, जिसका नाम जपने से, सुनो भवानी, जिसका नाम जपने से ही नर और ज्ञानी भव बंधन काटही। प्रभु श्री राम, प्रभु श्री राम का नाम सुनने से ही मनुष्य लोग, ज्ञानी लोग इस संसारिक बंधनों को काट डालते हैं। तासु दूत, उनके दूत ने, उनके सेवक ने कि बंद तरु आवा, बंद अपने आप को बंधा लिया। बंद तरु आवा मतलब उनके दूत ने, जिसका नाम सुन के लोग भव बंधन काट देते हैं, उनके दूत को बांध लिया गया। क्यों? प्रभु कारज, प्रभु का कार्य था, रामचंद्र जी का कार्य था, इसीलिए लगी कपि ही बंधावा। इसीलिए बंदर ने, इसीलिए हनुमान जी ने अपने आप को बंधवा लिया, क्योंकि वो प्रभु राम का कार्य था। कारज मतलब कार्य, प्रभु के कार्य के लिए उन्होंने अपने आप को बांध लिया। अगर प्रभु का काम नहीं होता तो किसी में इतनी ताकत नहीं थी कि वो रामचंद्र जी के दूत हनुमान जी को बांध ले, पकड़ ले, ना संभव ही नहीं था, क्योंकि भगवान का कार्य करना था। और वाल्मीकि रामायण में भी ऐसा उल्लेख आता है कि हनुमान जी ने विचार कर लिया था कि मैं रावण से मिलूं एक बार, उसकी सभा को देखूं, उसमें कितना बलाबल है, उसके योद्धा किस प्रकार के हैं, उसके दुर्ग की व्यू रचना कैसी है, कहाँ द्वार है, कहाँ से लोग को आना है, कहाँ जाना है, कितने द्वार हैं, ये सब मैं देखना चाहता हूँ। तो वो कैसे उस दुर्ग के अंदर जाएंगे, सभा में कैसे जाएंगे, तो ये विचार करके ये प्रायोजित था कि हनुमान जी ने अशोक वाटिका को उजाड़ा था ताकि वो लोग आए और मुझको बांध बूंद करके सभा में लेकर के जाएं। कपि बंधन, हनुमान जी को बांध लिया गया है, हनुमान जी को बांध लिया गया है। अरे वो बंदर जिसने अशोक वाटिका में उत्पात मचाया था उसको बांध लिया है मेघनाद ने। ऐसी बातें सुन करके राक्षस लोग दौड़ पड़े, राक्षस गण दौड़ पड़े, कहां बांध लिया, कहां बांध लिया। आग की तरह पूरे लंका में खबर फैल गई थी कि एक बड़ा भारी बंदर आया है, तहीं अशोक वाटिका उजारी, जिसने अशोक वाटिका को उजाड़ दिया है। अरे मालूम रावण के बेटे अक्षय कुमार को मार डाला। हाँ अच्छा। जब लोगों को पता चला कि कपि को बांध लिया गया है तो कौतूहलवश, कौतुक लागी, कौतूहलवश वो सब सभा आए। कहां ले गए वो बंदर को, कहां ले गए? अरे वो रावण की सभा में लेके गए। हाँ चलो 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 देखते हैं कौन है, देखते हैं कौन है। ऐसा भाव लेकर के सब रावण की सभा पहुंच गए।
दशमुख सभा, रावण की सभा जो है, दीख कपि जाई, कपि ने जाकर के, हनुमान जी ने जाकर के रावण की सारी सभा को देखा। कहीं ना जाई कछु अति प्रभुताई, जिसकी श्रेष्ठता, प्रभुताई मतलब जिसकी श्रेष्ठता, जिसका वैभव, जिसका ऐश्वर्य, प्रभुताई का मतलब होता है, के बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। इतना जबरदस्त इंटीरियर था, इतना जबरदस्त उसकी भव्यता थी, इतनी विशाल थी, एक से एक नग जड़े हुए हैं, एक से एक सुंदर सुंदर चीजें वहां रखी हुई हैं। अति प्रभुताई, अति श्रेष्ठ, बहुत सुंदर, बहुत ऐश्वर्य युक्त सभा का दर्शन किया। किसने? कपि ने, हनुमान जी ने। वहां पे देखा क्या है? कर जोरे, हाथ जोड़ करके, हाथ जोड़े, सुर देवता, दिसिप दिक्पाल, जो दिशाओं के स्वामी होते हैं, दसों, दसों दिशाओं के स्वामी, उनको दिक्पाल बोला जाता है। विनीता, नम्रता पूर्वक उसकी सभा में कई राजा, कई देवता, दिक्पाल नम्रता पूर्वक हाथ जोड़ के खड़े हैं, जो कि भ्रकुटी बिलोकत, रावण की जो भोहें हैं, रावण का जो मुंह है, उसको देख रहे हैं। बिलोकना मतलब देखना। डर के मारे सकल सभी सभीता, भययुक्त होकर के, भययुक्त सभी लोग डर के मारे रावण का मुंह देख रहे हैं, उसकी भ्रकुटी देख रहे हैं कि किसकी तरफ वो घूम जाए और क्या आदेश मिल जाए। उसकी सभा में ये सीन है। देखी प्रताप, इतना सारा प्रताप देख के, इतना सारा वैभव देख के, न कपि मन शंका, कपि के मन में कोई शंका, कोई डर। यहां पे शंका का मतलब है डर, भय। इतना सारा, इतनी भयंकर, इतनी बड़ी सभा देख के भी, इतने बड़े बड़े योद्धाओं को देख के भी बंदर हनुमान जी के मन में कोई भी भय नहीं आया, कोई भी शंका नहीं आई। जिस प्रकार जिमी अहिगन, अहि रावण, अहि अहिन के माता, अहि का मतलब होता है सांप, गण मतलब गण, समूह। जिस प्रकार सांपों के समूह में, में गरुण गरुण अशंक निर्भय खड़ा हो जाता है, बिना भय के। अशंका, शंका मतलब भय। यहां पे हनुमान जी रावण की सभा में वैसे ही खड़े हुए हैं जैसे सर्पों के समूह के बीच में गरुड़ खड़ा है। उसको मालूम है कि ये इतने सारे सर्प हैं लेकिन मेरा कुछ बिगाड़ नहीं सकते, इस तरह का भाव लेकर हनुमान जी खड़े हुए हैं। कपि ही बिलो की दसानन, दसानन ने, रावण ने कपि को बिलो किया, देखा। मेघनाथ उनको बांध करके रावण की सभा में लेके आया तो रावण ने हनुमान जी को देखा। भी हंसा, हंसने लगा वो देख करके, हंसा। और कही दुर्बाद, बहुत सारे दुर्वचन बोले, गंदे गंदे वचन बोला। हमारे नॉर्मल लैंग्वेज में बोलते हैं गाली देना, इस तरह से रे दुष्ट, रे मूर्ख, इस तरह से रावण ने उसको बोला, तूने मेरे बेटे को मार डाला। जैसे उसको याद आया, सुतबद सुरति, जैसी उसको ये स्मरण आया कि इसी बंदर ने मेरे पुत्र को, सुत को, सुत्र मतलब पुत्र, पुत्र का वध किया है, तब उसको, जैसे ही उसको याद आया, उपजा हृदय विषाद, उसके हृदय में विषाद उत्पन्न हो गया, क्लेश, दुख आने लग गया। पहले तो खूब हंसा, खूब बुरी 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 बातें बोली, लेकिन जैसे ही उसको अपने बेटे के वध का ध्यान आया, तब उसने उसके हृदय में विषाद उत्पन्न हो गया, दुख उत्पन्न हुआ। किसके? रावण के। कह लंकेश, रावण कह रहा है, हनुमान जी से कह रहा है, कवन तय, तय मतलब तुम, तू, तुम कौन हो, तुम कौन हो? कीसा के ही के बल, किसके, कीसा मतलब किसके, कौन, के ही के बल, किसके बल, कौन मतलब जिसके बल या कौन, कौन किसके बल, किसके बल तुमने वन, वन यानी अशोक वाटिका, अशोक वाटिका, अशोक वाटिका, घाले ही, घाले ही का मतलब होता है नुकसान करना, भारी नुकसान करना। किसके बल से तूने अशोक वाटिका को नुकसान किया? खीसा, खीसा का मतलब होता है उजाड़ देना, उजाड़ देना, नष्ट कर देना, इसका मतलब होता है नष्ट कर देना। तो रावण जो है हनुमान जी से बोल रहा है कि कह लंकेश, रावण कह रहा है हनुमान जी तू कौन है, कौन किसके कहने के बल पर, किसके बल पर तूने अशोक वाटिका को नुकसान पहुंचाया और उसको उजाड़ दिया। की धौ, धौ मतलब नाम और यश को बोलते हैं, नाम और यश, प्रसिद्धि, इसको बोलते हैं धौ। इसी से एक वर्ड आता है धौंस देना। You know what is, ये बड़ा बहुत प्रचलित वर्ड है। धौंस देने का मतलब क्या होता है कि किसी के नाम और यश से उस व्यक्ति को प्रभावित करना, उस व्यक्ति को धमकाना, धौंस देना, मेरे नाम की धौंस देना। तो किसके नाम और किसके यश, श्रवण सुने ही नहीं मोही, देखूं अति असंक, असंक, बिना शंका के, बिना डर के। यहां पे अगर आप देखेंगे तो हनुमान जी जो थे वो रावण की सभा में बिना डर के, भय मुक्त खड़े हुए थे। सठ मतलब मूर्ख, तो ही मतलब तेरे को, मैं तेरे को बिना डर के खड़ा देख रहा हूं। कि धो श्रवण सुने ही नहीं मोही, क्या तूने मेरा नाम और यश श्रवण सुना, श्रवण नहीं, सुने ही नहीं मोही, तूने मेरा नाम और यश सुना नहीं है, पता नहीं है। श्रवण करना मतलब सुनना, सुने ही नहीं, सुने ही नहीं, इसका मतलब यह हुआ कि क्या तूने मेरा नाम और मेरा यश सुना नहीं है। देखूं मैं तुमको देखता हूं अति असंख, बहुत निडर होकर के तुम, हे मूर्ख, हे मूर्ख, तू मुझे बिना डर के, बिना भय के मैं तेरे को यहां पे देख रहा हूं। ए, तू जानता नहीं हम कौन हैं, तू हमसे ऐसी बातें कर रहा है। ये भाव है यहां पे। मारे निशिचर, निशिचर मतलब राक्षसों को मार डाला। के ही अपराधा, किस अपराध के कारण, किस अपराध के कारण तूने राक्षसों को मार डाला? वो तो रक्षा कर रहे थे। कहूं सठ रे मूर्ख, तो ही ना प्राण कई बाधा, क्या तुझे अपने प्राणों का भय नहीं है? क्या तुझे अपने प्राणों का भय नहीं है? सुनु रावण, हनुमान जी बोल रहे हैं, सुन रावण, पाई जासु बल बिरचति माया, जिसका बल, जिसका बल पाकर, जिसका बल पाकर विरचति, विरचना मतलब रचना करना, बनाना, सृजन करना, क्रिएट करना, माया ने, माया ने इस ब्रह्मांड निकाय की, इस ब्रह्मांड, इस ब्रह्मांड निकाय की, ब्रह्मांड समूहों की, निकाय मतलब जैसे नगर निगम निकाय के चुनाव होने वाले हैं, है ना, मंडल निकाय के चुनाव होने वाले हैं, यूनिट, इस ब्रह्मांड निकाय की जिसने रचना की है, माया ने जिसके बल से इस ब्रह्मांड समूहों की रचना की है। सुन रावण, हनुमान जी बोल रहे हैं, जिसके बल से बिरंची मतलब ब्रह्मा, हरि मतलब विष्णु, हरि मतलब विष्णु, ईशा मतलब महेश, पालत सृजत हरत, नष्ट करना, संहार करना, हरना, नष्ट करना। ब्रह्मा विष्णु महेश में अपन बोलते हैं ना कि जो ब्रह्मा है वो सृष्टि के सृजन करता है, जो विष्णु है वो पालन करता है, महेश जो है भगवान शिव वो सृष्टि का नाश कर देते हैं, खत्म कर देते हैं, अपनी तीसरी आंख खोल देते हैं, तो वहां से वो इस संसार को नष्ट करते हैं। पालत सृजत, पहले सृष्टि की रचना, रचना, नंबर दो पे उसका पालन करना, नंबर दो पालन करना, तीसरा महेश का काम है, शंकर जी का काम है सृष्टि का एंड करना, नष्ट करना। हे दस शीस, हे रावण, जिसके बल से ब्रह्मा विष्णु महेश इस सृष्टि का सृजन करते हैं, पालन करते हैं और हरण करते हैं, नष्ट करते हैं, जिसके बल से शीस मतलब सिर, धरत सहसानन, सहस आनन, सहसानन ये हम शेष जी को बोलते हैं, शेष नाग को सहसानन बोलते हैं। इनके एक हजार फन थे, एक हजार फन थे। सहस्त्रानन, आनन मतलब मुंह, सहस्त्र आनन मतलब हजार फन वाले, हजार मुख वाले।
अंडकोश मतलब यहाँ पे है ब्रह्मांड का बीज या ब्रह्मांड समेत, गिरी मतलब पर्वत और आन, कानन मतलब जंगल, वन, नंदन कानन, उपवन को वन को कानन बोला जाता है। तो जिसके बल से शेषनाग, हजार फन वाले शेषनाग ब्रह्मांड समेत पर्वतों को, वनों को, जंगलों को अपने सिर पर धरते हैं, अपने सिर पर रखते हैं। धरई जो विविध, जो अनेक प्रकार के रूप धर के, देह धर के, रख के, धरना मतलब रखना, जो अनेक प्रकार के शरीर धारण करके सुर देवता, देवताओं को सुर बोला जाता है, देवता गण को, त्राता का मतलब होता है रक्षक, ये कई बार आएगा ये वर्ड त्राता, सक, रक्षक, जो विभिन्न प्रकार के रूप रख के, देह रख के देवताओं की रक्षा करते हैं। और तुमसे सठन, तुम्हारे जैसे मूर्खों को, तुम्हारे जैसे मूर्खों को सिखावनों, सीख देते हैं, सबक देते हैं, दंड देते हैं, तुम्हारी अकल ठिकाने लगाते हैं। सो हनुमान जी रावण के बारे में कह रहे हैं कि मैं उनका ही दूत हूं। हर कोदंड, कोदंड एक धनुष था जिसको रामचंद्र जी ने तोड़ा था। हर यहां मतलब है शिवजी, शिवजी का धनुष था कोदंड। कठिन जही भंजा, जिन्होंने शिव जी के बड़े भयंकर, बहुत बड़े कठिन धनुष को तोड़ा था। कोदंड मतलब धनुष। तेही समेत नृप दल मद गंजा, जिन्होंने समेत नृप दल धनुष तोड़ के जिन्होंने राजाओं के समूह का नशा खत्म किया था, नष्ट किया था। सीता स्वयंवर की घटना आपको पता है। धनुष तोड़ने बहुत बहुत राजा आए थे, बलशाली थे, लेकिन कोई भी धनुष को नहीं तोड़ पाया था। अंत में रामचंद्र जी ने धनुष को तोड़ा था। तो सीता स्वयंवर में वो ये कह रहे हैं कि राजाओं का जो दल था कोई भी धनुष को नहीं तोड़ पाया था। उनका जो नशा था, उनको अपने ऐश्वर्य का, अपने राजा होने का जो मद था, जो नशा था, वो गंजा, वो नष्ट किया था, वो तोड़ा था।
खर, दूषण, त्रिशिरा और बाली, ये चार राक्षस थे जिनका वध रामचंद्र जी ने किया था। खर, दूषण, त्रिशिरा और बाली वधे मतलब जिन्होंने वध किया था, मारा था, सकल सभी को, इन चारों को, इन सभी को। अतुलित बलशाली, ये चारों जो थे ये बहुत ज्यादा बलशाली थे, बहुत ज्यादा ताकतवर थे। इतने बड़े-बड़े ताकतवर राक्षसों को जिन्होंने मार डाला, जिन्होंने उनका वध कर दिया, तासु दूत, उनका दूत मैं हूं, हरि हरण करके, हरण करके आने हूं, ले आए, हरण करके मतलब ले आना, ले आना। प्रिय नारी, जिनकी प्रिय नारी को, प्रिय पत्नी को तुम हरण करके ले आए हो। और क्या, जाके बल, जिसके बल से तुमने, जिसके बल, जिसके बल से, ते मतलब तुमने, रावण तुमने, जिसके बल से लव लेश क्षण मात्र, क्षण मात्र में, क्षण मात्र में जीते हो, जीत लिया। रावण भी बहुत पराक्रमी था, बहुत बड़ा एक, अ, राजा था जिसने बहुत सारे लोगों को हराया था और जीता था। चर और अचर, चर और अचर, चल अचल हम बोलते ना, अचर संपत्ति, स्थिर संपत्ति जो होती है, जैसे भूमि हो गया, भवन हो गया, जो चल नहीं सकते, जो चल सकते हैं, जो घर की चीजें हैं, गाड़ी है, वाहन है, घर में जो चीजें होती हैं उनको बोलते हैं चल, इनको आप तुरंत बेच सकते हो, ये चल नहीं सकती। समस्त जगत, समस्त जगत को हे रावण तुमने जिसके बल से समस्त चल और अचल समस्त जगत को जीत लिया, उनका मैं दूत हूं। तासु मतलब उनका, उनका ही मैं सेवक हूं, उनका मैं ही दूत हूं। मैं जाकरी, मैं उनका ही दूत हूं। हरि आने हूं प्रिय नारी, जिनकी प्रिय स्त्री को, प्रिय नारी को तुम हरण करके ले आए हो, मतलब मैं रामचंद्र जी का दूत हूं।